हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Schengen Visa Application के बारे में, और यहाँ पर मैं documents related video बना रहा हूँ जिसमें आपको कौन-कौन से documents चाहिए होंगे वो सभी डिस्कशंस हम इस वीडियो के अंदर करेंगे। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि कितने टाइप्स के Visa होते हैं, कितने टाइप्स के Visa और उनके पर्पसेस उसी तरह से डिफाइंड होते हैं। जैसे कि आप एज अ टूरिस्ट जाते हो तो टूरिस्ट के लिए आपको एक पर्टिकुलरली Visa टाइप में आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, tourist, tourism type of Visa के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अब दूसरा सिनेरियो लेते हैं, जैसे कि आप अगर फॉरेन कंट्री में रहते हो और आप इनवाइट करना चाहते हो अपनी फैमिली या फ्रेंड्स को, और, और we can take another case like आप खुद ही एज अ फैमिली या फिर फ्रेंड के तौर पर आप जाते हो दूसरी कंट्री में, तो आपको कौन-कौन से documents चाहिए होंगे उससे रिलेटेड, ये यही चीज़ मैं इस वीडियो के अंदर आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। जैसे कि tourist Visa होता है और एक अनदर टाइप होता है कि आप विजिटिंग एज अ फैमिली या फिर फ्रेंड्स के तौर पर जाते हो या फिर बिजनेस ट्रिप है आपका, तो ये डिफरेंट क्राइटेरिया, डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ Visa के लिए। स्पेसिफाई करना ही पड़ेगा कि आपको कौन सा टाइप का Visa चाहिए, तो उसके बेसिस पर आप अप्लाई करोगे। तो अब मैं बताना चाहता हूँ कि कितने documents आपको चाहिए होंगे, क्या-क्या documents आपको सबमिट करने होंगे और किस तरह से आप इकट्ठे करोगे इन documents को। तो बेसिकली मैं एक ओवरव्यू, अगर एक जनरल बात करूं तो मैं अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक तो फैमिली को अप्लाई करते हुए कौन-कौन से documents चाहिए होते हैं तो वो सभी documents आपको बताने वाला हूं। हमने अपनी फैमिली को इनवाइट किया है और जितने भी documents हमने अपनी तरफ से दिए हैं वो मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा आप सभी को। जैसे कि हमने अपनी फैमिली को इनवाइट किया है तो हमें Invitation Letter चाहिए होगा। सबसे पहले तो Invitation Letter आपको अपनी तरफ से लिखना होगा और आपको ये बताना होगा कि कौन-कौन से मेंबर्स हैं जो आपको विजिट कर रहे हैं और पर्पस बताना होगा कि कौन क्या पर्पस है आने का, और साथ के साथ एड्रेस प्रूफ भी आप देख सक-, दे सकते हो, डेट्स आप देख सकते हो, आ, कौन-कौन सी डेट्स पर वो आएँगे और इस कंट्री को विजिट करते हुए आ, अपना ड्यूरेशन जो होता है वो आप दे सकते हो। और बेसिकली एक Invitation Letter to the officer आपको एक प्रॉपर फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा गूगल पर, और बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो एक सैंपल प्रोवाइड करते हैं, तो बहुत मदद भी मिल जाएगी। तो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है स्पॉन्सरशिप का। बेसिकली ये हमें चाहिए होता है अकोमोडेशन के लिए। फॉर एग्जांपल आपको जो विजिट कर रहे हैं उनको कहीं ना कहीं तो रुकना ही होगा, हो सकता है उनको होटल बुकिंग करनी पड़े अगर आपके पास वो फैसिलिटी ना हो ठह-, ठहराने की, तो बेसिकली उनको प्रूफ दिखाना होगा कि होटल बुकिंग उन्होंने कर रखी है। या फिर आपके पास, अगर आपके पास जगह है, आपका प्रूफ है, रेजिडेंस प्रूफ है, तो आपको अपना जो एक प्रूफ होता है वो आपको हो सकता है आपको म्यूनिसिपैलिटी से साइन करवा करवा कर उनको सेंड करना पड़े। तो ये दो डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको देने होते हैं। थर्ड नंबर पर आते हैं फंड से रिलेटेड बात, जो आपको आ, हो सकता है आपको दिखानी पड़े अगर आप आ, एक तरह से उनकी सभी एक्सपेंसेस को कवर करना चाहते हैं, खर्चा जो होता है अपना। तो बेसिकली आपका अकोमोडेशन का खर्चा और आपका ट्रैवल का खर्चा, रहने का खर्चा, ये सभी चीज़ें इंक्लूड करते हुए हो सकता है आपके फैमिली मेंबर्स ये खर्चा उठा सके, तो उनको ये प्रूफ दिखाना होगा, कुछ डॉक्यूमेंट्स उनको सबमिट करने होंगे। अगर आप ये नहीं चाहते और एक इजी प्रोसेस चाहते हो इसकी बजाय, तो आप ये भी कर सकते हो कि आप अपनी तरफ से Bank Statements और Payslips up to six months की जो रिसेंटली अप जो रिसेंटली में जितने भी स्टेटमेंट्स हैं आपकी अप टू सिक्स मंथ्स, तो वो आप सबमिट कर सकते हो अपने फैमिली मेम्बर्स को। तो बेसिकली ये डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं एज अ प्रूफ कि आप उनके खर्चे उठा सको। तो फंड से रिलेटेड ये चीज़ें हेल्पफुल हो सकती है। तो फोर्थ नंबर पर आते हैं, आपको सबमिट करना होगा अपनी आईडी को, जैसे कि passport हो गया, फॉरेन कंट्री की आईडी होगी, और हो सकता है आपका सिटीजनशिप नंबर हो आपके पास, तो वो भी आपको सबमिट करवाना होगा ताकि एज अ प्रूफ आप ये दिखा सको कि आप वहाँ पर एग्जिस्ट करते हो। तो this is all that you need for inviting family members. अब हम चलेंगे फैमिली मेंबर्स को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। तो फैमिली मेंबर्स को क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे वो मैं आप बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी पड़ेगी। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आपको साइट, ऑफिशियल साइट पर, VFS ऑफिशियल साइट पर जाना पड़ेगा फॉर पर्टिकुलरली Schengen visa के लिए, और वहाँ पर आपको चूज़ करना होगा सेंटर्स जहाँ पर आप रहते हो उसके नज़दीक आप ले सकते हो अपॉइंटमेंट। और जैसे ही आप बुक कर लेते हो अपॉइंटमेंट तो आपको एक अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा जो आपको ले जाना होगा। सेकंड नंबर पर हमें चाहिए होगा एप्लीकेशन फॉर्म। वो फॉर्म हमें पर्टिकुलरली ऑफिशियल साइट पर मिलेगा जिस भी कंट्री में आप अप्लाई करते हो। कोई भी कंट्री जैसे कि फ्रांस हो गया, नीदरलैंड हो गया, जर्मनी हो गया, तो आपको उनकी पर्टिकुलर ऑफिशियल साइट पर जाकर आपको अप्लाई करना होता है। तो अब आपको चाहिए होंगे टिकट्स। टिकट्स आपको पहले ही एज अ डमी खरीद सकते हो या फिर आपको खरीदना ही पड़ेगा tickets. Without tickets you are you can't show your travel proof. You will need the tickets.
और साथ के साथ आपको Travel Insurance लेना ही होगा, इट्स मैंडेटरी। तो आप रिलायंस डिजिटल वेबसाइट पर जाकर ख़रीद सकते हो अलग से। बजाज अलायंस की एक अपनी वेबसाइट है जहाँ पर आपको Travel Insurance मिल सकता है। और जैसे ही आप अपॉइंटमेंट बुक करते हो तो वहाँ पर भी अवेलेबल सर्विसेज है जहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो Travel Insurance के लिए। तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है, आप मिनिमम से मिनिमम पैकेज वाला भी चूज़ कर सकते हो। तो ये तो हुई बात Travel Insurance की। अब हम चलेंगे आईडीज़ पर। तो passport, आधार कार्ड इंडिया में सबसे मोस्ट कॉमन आईडी है। वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा, क्योंकि अब तक जितने भी रिक्वायरमेंट्स है उसमें सभी में वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है। फ़ोटोज़ आपको चाहिए होंगी। फ़ोटोज़ में ये ध्यान रखना कि आपका एक पर्टिकुलर डायमेंशंस आपसे पूछा जाता है, जैसे कि 35 बाय 45 mm की एक पर्टिकुलर फ़ोटो होनी चाहिए, जो एक सिंपल बैकग्राउंड के साथ और साथ के साथ आपका फेस जो होगा वो 80% लगभग नज़र आना चाहिए, तब जाकर वो फ़ोटो एक्सेप्ट होगी। अगर आप नॉर्मल passport की तरह फ़ोटो ले जाओगे तो हो सकता है आपका रिजेक्शन मिल जाए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। तो अब आपके passport में जितने भी पुराने Visa लगे हुए हैं वो भी ध्यान से आपको फ़ोटोकॉपीज़ आप सबमिट करवा सकते हो, ताकि आपका जो पास्ट हिस्ट्री ट्रैवल है तो वो भी एक बेनिफिट हो जाता है, आप दिखा सकते हो। आपको चाहिए होंगे bank statements within six months period, जितने भी up to date last six months के जितने भी स्टेटमेंट है बैंक की और एक बैलेंस आपको दिखाना होता है तो वो आप दिखा सकते हो as a proof. Property proof भी आप दिखा सकते हो फॉर कोई भी किसी भी तरह की प्रॉपर्टी, आपका बिजनेस हो, आपका घर हो और कोई कोई भी किसी भी तरह की जगह हो जो आप एज अ प्रूफ दिखाओगे तो वो भी एक एज अ बेनिफिशियल आपके लिए होगा और जिसकी मदद से आपका easily with in few days आपका Visa एक्सेप्ट होकर आपके पास आ जाएगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैंने अपनी वीडियो के ज़रिए दी है। तो इस वीडियो को बनाने के लिए मेरा मेन पर्पस ये था कि जितने भी documents हमने इकट्ठे किए हैं अपनी फैमिली के लिए, अपनी फैमिली को बुलाने के लिए, तो मैंने सोचा कि आपको क्यों ना शेयर करूं और किस तरह से आपको भी मदद मिले कि इन सभी documents को इकट्ठे कर कर आप अपनी फैमिली को इनवाइट कर सकते हो, या फिर आप खुद भी एज अ फैमिली मेम्बर हो और जाना चाहते हो इन यूरोप countries में, तो आप अप्लाई कर सकते हो Schengen Visa के लिए और ये आपके लिए भी बेनिफिशियल होगा। तो होपफुली आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और हो सके तो सब्सक्राइब करें मेरा YouTube channel. Thanks for watching this video. I hope you liked it.